तो ये समझना कि आपकी सांस भी कोई तो है जो चला रहा है, कोई तो ऐसी शक्ति है जो आपकी सांस चला रही है, और जब वो शक्ति ने ऐसे सांस खींच ली तो सांस भी रुक जाएगी। तो कौन सा achievement? Your breath, your life is a grace, your achievement is also a grace. You have to have to understand कि आपका प्राण अगर अच्छे से फ्लो नहीं करेगा तो प्रॉब्लम आएगी। दो मिनट सुबह उठ के सूर्यदेव को देखें, उनके दर्शन लें और उनको प्रणाम करें। उनकी एक take a deep breath in, hold और let go of the negativity. For healing in the present हमें अपने पास्ट को छोड़ना पड़ेगा।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज बहुत अमेजिंग गेस्ट हमारे बीच मौजूद हैं, mind coach, manifestation coach, author भी हैं और सेलिब्रिटी कोच भी हैं। So please welcome Vrindda Bhatt ji on our show.
Thank you so much Yogendra ji for inviting me on this show.
So Vrinda, manifestation शब्द आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है और कोई लोग इसे law of attraction सिर्फ समझते हैं, इसकी डेप्थ बहुत से लोगों को पता नहीं रहती है। तो अगर आप ज़रा ये क्लियर कर सकें कि manifestation आखिर है क्या और ये कैसे वर्क करता है।
तो ये एक इतना इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, manifestation मेरे लिए है क्रिएशन को समझना। सबसे पहले कि अगर आपकी लाइफ पॉइंट ए पे है, उसको पॉइंट बी तक लेके जाना, तो वो है manifestation की आपकी जो एक्चुअल साइंस है। जब मैं manifestation की बात करती थी, this was around 2004 2005, 20 years back, और लोग हंसते थे, ऐसा थोड़ी होता है कि सोचने से कुछ चीज़ हो जाए।
20 years back,
मैंने कहा होता है, सच में होता है ऐसा। उस टाइम एक बुक थी, बहुत पुरानी बुक है, power of your subconscious mind by doctor Murphy.
Murphy, yes,
Yes, तब मैंने जब वो बुक पढ़ी थी, मैंने कहा वाओ, ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है। और मेरी लाइफ में मैंने बहुत बार जब मैंने रिफ्लेक्ट करके देखा तो बहुत बार ऐसे था कि मैंने सोचा कोई चीज़, चाहे वो वेट लॉस हो, चाहे वो हीलिंग फ्रॉम ऑस्टियोपोरोसिस हो, वो सब मैंने अपने माइंड के पावर से ही कहीं ना कहीं स्टार्ट किया था।
ओके, तो आपने खुद को हील किया पहले इसके लिए?
ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स।
वाओ,
तो तब मेरे को पता भी नहीं था कि ऐसा कुछ होता है। जब मैं बात कर रही हूँ नाइनटीन नाइन्टीज़ की, when I read the book, और जब उसको मैंने जब मैंने रिफ्लेक्ट किया तो मुझे समझ आया कि मैंने अपनी सारी लाइफ में कहीं ना कहीं manifestation को अननोइंगली अप्लाई किया।
ओके,
और तब तो फिर मैं उसमें घुस गई, मुझे जानना है, उसको समझना है। और इतनी पावरफुल वो विद्या है, वो साइंस है, बहुत एंशंट है, लेकिन वो इतनी सिंपलिस्टिक नहीं है जैसा हम उसको समझते हैं या लोग आजकल उसके बारे में बात करते हैं कि manifestation हम बोलते हैं तो लोग कहते हैं विजन बोर्ड, विजन बोर्ड्स लगा लो, उसको देखो, उसको बिलीव करो। वो ऐसा इतना सिंपली होता नहीं है, उसके बहुत लेयर्स होते हैं। लेयर्स होते हैं कि पहले तो अपने आप को समझना पड़ता है कि आपकी पावर क्या है, आप जो हो, आपकी सराउंडिंग्स जो हैं उसकी रियलिटी क्या है।
ओके।
अगर आपको लगता है कि ये सब कुछ सॉलिड है और आपकी बॉडी भी सॉलिड है तो आपको उसको बदलने में बहुत प्रॉब्लम होगी। पहले तो बिलीफ ही नहीं आएगा कैसे बदल जाएगा, क्यों दिख तो रहा नहीं है उस समय। बट व्हेन यू अंडरस्टैंड कि एवरीथिंग इन क्रिएशन एटम से बनी है, अणु है, और वो एटम्स आज साइंस हमें बोल रही है कि दे आर प्राइमरीली एनर्जी, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी है। तो चाहे वो आप हो या मैं हूँ या जो हमारी सॉलिड एनवायरनमेंट है, ये सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी ही है। तो ये समझना, this is the starting point. जब तक ये बैठेगा नहीं, आप manifestation बहुत इफेक्टिवली नहीं कर पाओगे। दिस इज द फाउंडेशन कि everything is energy and energy है तो बदल सकती है। सेकेंड चीज़ इज कि आप में कितनी एनर्जीज कंबाइन होती हैं। स्पेसिफिकली जब हम manifestation की बात करते हैं, सबसे पहली एनर्जी होती है डिज़ायर, इच्छा शक्ति। कि पहले तो डिज़ायर होगा ना कि हाँ मुझे ये करना है। दूसरी होती है विचार शक्ति, फिर आप उसके बारे में सोचोगे, energy of thought, you start giving it to that desire. तो उसकी सोचो, उसकी वाइब्रेशन उसकी बढ़ती जाएगी। पहले पाँच वोल्ट की पावर थी, अब दस वोल्ट की पावर हो गई, क्योंकि आपने जितनी स्ट्रॉन्ग पावर होगी, जितना इंटीग्रेटेड सिस्टम होगा, उतनी जल्दी जो आप विजुअलाइज कर रहे हो वो आपकी लिविंग रियलिटी में आएगा। Third is your speech, your वाक, वाक शक्ति। जब तक वो डिज़ायर माइंड में है और थॉट में है, वो बहुत सटल है, एनर्जी है लेकिन सटल है। जैसे ही वो मुंह से बाहर निकली, अभी वो मैनिफेस्ट होना स्टार्ट हो गई। Now it's manifest, now it's out of you. तो हमारी वाक की जो पावर है ना, वो इतनी ज़्यादा है, तो लोगों को बहुत केयरफुल रहना चाहिए कि वो क्या बोलते हैं। ऑफ कोर्स क्या सोचते हैं, लेकिन क्या बोलते भी हैं। And then comes the big daddy, the action.
लोग थिंक भी कर लेंगे, उसको लिख भी लेंगे रोज़ अपनी affirmations, manifestations, एक्शन, आपको काम तो करना पड़ेगा। इसको बोलते हैं क्रिया शक्ति। तो पहले है आपकी इच्छा शक्ति, विचार शक्ति, वाक शक्ति, क्रिया शक्ति। All four of these have to be aligned. आप डिजायर कुछ और कर रहे हो, सोच कुछ और रहे हो, बोल कुछ और रहे हो, कर बिल्कुल ही कुछ अलग रहे हो, कैसे मैनिफेस्ट होगा? ये होगी चार स्टार्टिंग पॉइंट। अब आती है सबसे बड़ी आपकी सुपर पावर, वो होती है पेशेंस, धैर्य शक्ति।
जी।
हमें समझ नहीं आता, और स्पेशली आजकल हमारा धैर्य या हमारी पेशेंस तो एकदम तीन सेकंड की हो गई, attention span. Patience is a very big super power, जिसको मैं स्किल सेट भी बोलती हूँ, क्योंकि क्रिएशन में कोई भी चीज़ इंस्टेंटेनियस है ही नहीं, वो अपना टाइम लेगी। लेकिन हमने सपोजिंग कोई चीज़ स्टार्ट की, सपोजिंग आपने कुछ पौधा सीड्स डाले ग्राउंड में, आपने उसको पानी दिया, आप रोज़ जाके देख रहे हो अरे कुछ हो तो रहा नहीं है, हो तो रहा नहीं है। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब आपने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया होगा एंड it will sprout. हम भी जब बच्चे थे, बच्चे से इतने बड़े हम ओवरनाइट नहीं हुए थे, सालों लग गए, बहुत से साल लग गए ये पॉइंट तक आने के लिए। सो डेवलपिंग पेशेंस, धैर्य शक्ति is very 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 important. And last but not the least is Aastha, your belief, your faith कि ये होगा, ये होगा, hundred and one percent, thousand and one percent होगा। और मेरे लिए ग्लास में एक और ट्विस्ट आता है जो नॉर्मली कोई manifestation कोचेज नहीं बोलते, मैं उसके एंड में ये भी डाल देती हूँ, नहीं भी हुआ तो क्या हो जाएगा। ये एक, एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक नज़रिया है manifestation को देखने का, कि आप का जो यहाँ मैं उसको कहीं ना कहीं अपने भगवत गीता से भी कनेक्ट करती हूँ। जब भगवान कृष्ण बोल रहे हैं कि कर्मण्येवाधिकारस्ते, कि आपका जो हक है वो आपके कर्म तक ही सीमित है, उसके बाद जो होगा उस पर आपका कंट्रोल भी नहीं है, ना आपका हक है उस पर। सो आप पूरी शिद्दत से आप मैनिफेस्ट करते हो, करते हो, you go at it with full on hundred percent, hundred and one percent, and then you surrender. पूरा करने के बाद जो होगा अच्छा ही होगा।
तो ये शिवो शिवोहम और मेरी बहुत पुरानी एक हैबिट थी कि हम हमें जो भी प्रोजेक्ट आए, कुछ भी आए, हम तो पहले जाके उसको भोले बाबा के सामने रख देते, बाबा ये हमारे लिए अच्छा है तो होने देना, अच्छा नहीं है तो मत होने देना, हमें किसी चीज़ की कमी नहीं है।
राइट।
और अच्छा नहीं होने की कंडीशन क्या है? जो चीज़ हमें आपसे दूर ले जाए नहीं चाहिए। ये हमारी पर्सनल चीज़ थी।
अच्छा।
लेकिन सरेंडर करना इतना ज़रूरी है एक और एस्पेक्ट से भी, नहीं तो वो फियर रहता है, नहीं हुआ तो, नहीं हुआ तो, और वो फियर की वाइब्रेशन बहुत अलग है। और जब आप उसको कन्फ्रंट करते हो ना कि नहीं हुआ तो क्या होगा, आपको एक पिक्चर समझ आएगी, आपको आपका mindset समझ आएगा, लोग क्या बोलेंगे, आ, मेरी रिस्पेक्ट कौन करेगा, मुझे लव कौन करेगा, मुझे आ, मेरी सिक्योरिटी का क्या होगा। और जब आपको आपकी जो सेंसिटिविटी है, जो एक्चुअल नीड थी, एक्चुअल नीड हमारी पैसा नहीं होता है, पैसा से हम पैसे से हम क्या अचीव करना चाहते हैं, नॉट द लग्जरीज. वो लग्जरीज भी आपको क्यों चाहिए, किसी को तो दिखानी होंगी ना। आप अगर अगर अकेले इंसान इस धरती पे होते तो क्या अचीव करते? What would you have tried to achieve? हम लोग कपड़े भी नहीं पहन रहे होते, there was no need.
It's true.
So understanding yourself, आपकी जो शक्तियाँ हैं, आपको जो चाहिए लाइफ में वो चाहिए, of course great, please go ahead. मैंने मेरी लाइफ में जो भी, मैं जहाँ भी हूँ, मैंने सब मैनिफेस्ट किया है, लेकिन एक बहुत सरेंडर के भाव से, एक बहुत लाइट वे में, एक बहुत ही प्लेफुल वे में मैनिफेस्ट किया है। और जब वो डर निकल जाता है ना, मैक्सिमम क्या हो जाएगा, और वो डर तभी निकलेगा जब आपको एहसास होगा कि आप ऑलरेडी कितने रिच हो। सो ये एक बहुत एक इंटीग्रेटेड मेरा अप्रोच है manifestation. सो, उसमें मैं पहले तो लोगों को एस्टैब्लिश करके देती हूँ कि you already are worthy, you already are happy. अगर हैप्पीनेस पैसे में होती तो सब पैसे वाले बहुत खुश होते, लेकिन वैसा नहीं है। पैसा है बहुत ज़रूरी, लेकिन for experiences, you can get great experiences, लेकिन अपनी खुशी को पैसे से जोड़ना बहुत घाटे का सौदा है। और जब में से कुछ मिल भी गया, वो पैसा आ भी गया, तो आप खुश नहीं हो पाओगे, क्योंकि फिर आगे किसी और चीज़ पे डाल दोगे। What next, what next. So ये समझना, manifestation जो भी करना चाहते हैं, प्लीज़ उसको टोटलिटी में समझिए, उसके नुआंसेस को अंडरस्टैंड कीजिए, and then of course go ahead. तो जिस वे में अगर आप इस वे में उसको करेंगे तो फ्यूचर छोड़ो, आपका प्रेजेंट पहले सुधर जाएगा। आपका प्रेजेंट मतलब कि आप सोचो, आप जहाँ हो जैसे हो, आप इतना लकी महसूस करते हो, आप रिच महसूस करते हो। आई टेल पीपल, कभी एक बार खुद को बोल के देखो, irrespective of your bank balance, I am rich.
और रीज़न भी है उसका। वाई आर यू रिच, दिमाग पूछेगा ना, बिकॉज आई एम अलाइव। और ये मैं इतनी बारी रिपीट करती हूँ होपिंग कि कभी ना कभी तो कहीं ना कहीं किसको टच करेगा, छुएगा, वो एम्बेड होगा। और जब ये प्रैक्टिसेस से आप अपनी लाइफ की वैल्यू, आपकी वर्थ आप खुद डिसाइड करते हो, I am worthy, I have tremendous value, and then you go about manifesting, तो ऑलरेडी वो एक अबंडेंस की एनर्जी आपके अराउंड आ जाती है। So then it increases your chances of attracting even more abundance into your life. और जो आप इमेजिन कर रहे हो वो होगा इवेंचुअली, और नहीं भी हुआ तो प्रॉब्लम क्या है लाइफ में?
सो सरेंडर आपने वर्ड यूज़ किया, सो सरेंडर में क्या ऑब्स्टेकल्स लोग एक्सपीरियंस करते हैं? बिकॉज दे हैव एक्सपेक्टेशन कि मुझे मिलना चाहिए। कई लोग तो ये भी पूछते हैं कितने दिन में मैनिफेस्ट हो जाएगा, people wants time as well कि कितने दिन में हो जाएगा। जैसे कोई प्रोजेक्ट है जिसकी डेडलाइन होनी चाहिए, so many people they want deadlines कि कितने दिन में मैनिफेस्ट होता है।
Of course
So why do you think what are the obstacles in surrender? क्यों लोग सरेंडर जैसे आपने किया पर बहुत से लोग नहीं कर पाते हैं?
सरेंडर आप तब नहीं कर पाओगे जब आपने अपनी पूरा वजूद उस चीज़ की फुलफिलमेंट से अटैच किया हुआ है। सिर्फ तभी आपको सरेंडर करना मुश्किल होगा। एक ये चीज़ है, आपकी खुशी, आपका वर्थ, आपने सब चीज़ की आपकी लाइफ की कोई वैल्यू नहीं है जब तक वो चीज़ ना हो। अगर वो इतना क्रिटिकली आपने अपने दिमाग में उसकी वायरिंग की हुई है, एंड ऑलमोस्ट ऑलवेज ऐसा होता नहीं है कि एक प्रोजेक्ट ही मिले उसकी आपकी लाइफ नहीं ख़त्म होगी। और ऐसा कोई भी अचीवर नहीं है, आप किसी का भी ग्राफ ले लो, बिग अचीवर्स, कोई भी ऐसा नहीं इंसान होगा जिस जो फेल ना हुआ। तो सरें-, सरेंडर करने का सिर्फ ये मतलब है कि आप जो आपके जो आपने बैगेज उसके साथ जो अटैच किया हुआ है, आपके वो गोल के साथ, वो गोल है आप मेरे को पाना है, येस ऑफ कोर्स, लोग क्या बोलेंगे, मेरी वर्थ कैसे आएगी, मेरा आगे क्या जाके होगा, that long story has to go off, and then you will have to surrender whether you like it और यू डोंट. उसके आगे आपका कंट्रोल चलता ही नहीं है और वो अपने टाइम पे ही फलित होगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग एक चीज़ है और एक mindset इसके लिए डेवलप करना ना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें लगता है हम क्रिएटर हैं, वी सब बोलते हैं you can create your reality, you can create your reality. मेरा पर्सपेक्टिव है you are a co creator of your reality. Creator तो एक ही है, दैट यूनिवर्सल एनर्जी, हम उसी एनर्जी का अंश भी हम ही हैं, लेकिन हैं हम आंशिक।
सो, हमारा जो भी विजन है वो एनर्जी के साथ अलाइन करना तो बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वो मैनिफेस्ट थोड़ी होगा। सो, ये अंडरस्टैंड करना, और इसमें कभी किसी को डाउट आता है, you know I can create, I am the creator, I want I want to achieve this, तो मैं उनको एक सिंपल एक्सपेरिमेंट देती कि आप अगर इतनी बड़ी चीज़ अचीव करने के काबिल हो तो मतलब है बाय डिफ़ॉल्ट सबसे छोटी चीज़ तो अचीव कर ही सकते होगे आप, जो आप खुद कर रहे हो, इस मोमेंट में कर रहे हो, वो चीज़ क्या है जो आप अभी डिफ़ॉल्ट आराम से करते जा रहे हो। आप सांस ले रहे हो, हाँ तो आप सांस ले रहे हो, आप ले रहे हो,
सांस ले रहे हैं, बॉडी ले रही है अपने आप का।
हाँ आप ले ले रहे हैं ना, तो आप एक लंबा सांस अंदर लो, आप लोग भी ट्राई कीजिए, एक लंबा सांस आप अंदर लो, पूरा एक्सहेल कर दो, लंग्स खाली हो गए, सांस को रोक लो और कभी सांस मत लेना।
<laughs> नहीं।
कर पाओगे? एब्सोल्युटली नहीं। ये मेडिकली आप रोक नहीं सकते जब तक सांस चल रही, और कभी सांस रुक गई तो पता है मेडिसिन भी फेल हो जाती है वो सांस को चलाने के लिए। तो ये समझना कि आपकी सांस भी कोई तो है जो चला रहा है, कोई तो ऐसी शक्ति है जो आपकी सांस चला रही है, और जब वो शक्ति ने ऐसे सांस खींच ली तो सांस भी रुक जाएगी। तो कौन सा achievement? Your breath, your life is a grace, your achievement is also a grace. आपके हाथ में सिर्फ आपका कर्म है, आप कर्म करते जाओ। और योगेंद्र जी, एक बहुत इंटरेस्टिंग मेरा मेरा एक अप्रोच है लाइफ में जो मैं ट्राई कर रही हूँ लोगों को भी शेयर करने के लिए, सिखाने के लिए, कि what we really chase in manifestation is the dopamine. हमें वो डोपामीन रिलीज चाहिए कि that accomplishment, achievement, feel good factor. I teach them how to train their mind to release dopamine, कि डोपामीन आप अपने एफर्ट से भी रिलीज कर सकते हो। ट्रेनिंग की ज़रूरत है कि आप सुबह से लेकर शाम तक आपने काम किया, आपने podcast रिकॉर्ड किया, मैंने रिकॉर्ड किया, हमारा कर्म यहाँ तक ही है और अच्छे से रिकॉर्ड किया, मैंने मेरा हंड्रेड परसेंट दिया, बड़ी सुकून की नींद आएगी रात को। उसके बाद वो podcast का क्या होगा वो ना आपके कंट्रोल में है ना वो मेरे कंट्रोल में है, वो शायद आपके कंट्रोल में है।
<laughs>
So it is understanding the totality of life. तो बहुत से वेज हैं जो हमें रियलिटी समझाते हैं। हम जब कहते हैं हमारी वर्थ, ये करना है फिर मैं इतना पैसा कमाऊंगा, मैं इतना ये गाड़ी लूँगा, ये बंगला लूँगा, ऐसे दिखाऊंगा या दिखाऊंगी, जब हम अपनी वैल्यू को पैसे से या अकम्प्लिशमेंट से, even accomplishments, not just acquiring the things that we acquire, achievement से जब हम उसको ज्वाइन करते हैं, तो मेरा सवाल ये रहता है कि जब आप पैदा हुए थे तब आपकी लाइफ की वैल्यू थी? ऑफ कोर्स थी। नहीं तो माँ बाप से पूछ लीजिए आपकी लाइफ की वैल्यू थी? हंड्रेड एंड वन परसेंट थी, बिकॉज यू वैल्यू लाइफ की ही है। और ऐसा सोचना, मल्टीपल टाइम्स सोचना, रेपिटेटिवली सोचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नहीं तो योगेंद्र जी कुछ भी अप्स एंड डाउन्स हो रहे हैं आजकल, चाहे ग्रेड नहीं आ रहे हैं, एग्जाम में अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, रिलेशनशिप टूट रहा है, सबसे पहले वो आपकी लाइफ की वैल्यू ख़त्म हो जाती है। This is one of the very big reasons that suicide rate is gone high, कि बचपन से इस्टेब्लिश ही नहीं किया कि लाइफ की आपकी वैल्यू है, बहुत वैल्यू है, ट्रिमेंडस वैल्यू है, लाइफ की ही वैल्यू है। जो भी आपकी अकम्प्लिशमेंट्स हैं, जो भी आपकी अचीवमेंट्स हैं, सब तो यहीं छोड़ के जाओगे, क्या लेके जाओगे? सो, जब हम उसको एक वी पैन आउट, हम उसको थोड़े एक हायर लेवल से देखते हैं अपने अचीवमेंट्स को भी, तो जो हमें स्ट्रेस फील होता है ना, नहीं ये होना चाहिए, इसके बिना जैसे लाइफ का कुछ मीनिंग ही नहीं रहेगा, वो स्ट्रेस बहुत लेवल तक कम होता है। देन सरेंडरिंग, जो इनएविटेबल है, आपको सरेंडर तो करना पड़ेगा। सरेंडर का मतलब ये नहीं कि आप उसके उसके प्रति काम करना छोड़ दो, वो नहीं बोल रही मैं। शिद्दत से काम करो और फिर उसके चरणों में रख दो। अभी वो किसके चरणों में, मतलब यूनिवर्स को सरेंडर कर दो, जो भी आपका फेथ हो।
Yes.
और जब ऐसा होता है ना योगेंद्र जी, आप किसी का भी आप आ, किसी जो भी लोग मैनिफेस्ट करते हैं वो कमेंट्स में ज़रूर डालिएगा कि कितने लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा कि जैसे उन्होंने छोड़ा ना वो हो गया। क्योंकि नहीं तो ना फियर, वो टेंशन होती है कब होगा।
कहते हैं ना कि गुब्बारे को आपने पकड़ा हुआ भी है, अंदर आपने हीलियम डाल दिया है, अब आप सोच रहे हैं ऊपर नहीं जा रहा, ऊपर नहीं जा रहा, you have to release it, then only it will, then only it will go up.
<laughs> So beautiful, see so logical.
Yes.
नहीं तो उसको रोज प्लांट को भी खोद के देख रहे हो यार, उग नहीं रहा, उग नहीं रहा, अरे कैसे हो गए, वो छोड़ो उसको, तुम काम करो, पानी डालो उसको, खाद डालो, वो उगेगा। पेशेंस, पेशेंस एंड और एक बहुत इंटरेस्टिंग आपको एग्जांपल देती हूँ, सरेंडर में वो हेल्प करेगा कि हमें बहुत बार लगता है, और मैंने इतने साल से मैं manifestation सिखा रही हूँ और मैंने कितनी बारी देखा है कि लोग मैनिफेस्ट कर लेते हैं बहुत कुछ। मेरे पास इतनी स्टोरीज हैं, लोगों ने इतना कुछ मैनिफेस्ट किया है मेरे, इवन आई हैव, लेकिन जब वो कितनी बारी उन लोगों के साथ ऐसा होता है कि मैनिफेस्ट हो गया एंड देन ऐसी सिचुएशंस होती हैं कि वो सोचते हैं अरे ना हुआ होता तो बेटर होता।
अच्छा।
यस, ये एक मैंने एक न्यूज़ थी, ये मेरे क्लाइंट नहीं थे, लेकिन एक न्यूज़ मैंने पढ़ी थी तो और वो इस्टेब्लिश हो गया था। This young boy was there and his entire life he was manifesting कि आई स्टडी इन कनाडा, मैं बाहर जाऊंगा पढ़ने के लिए, मैं कनाडा में पढ़ूंगा। And he come work towards it again and again, throughout visualize कर रहा है, पढ़ भी रहा है of course. And he went to Canada to study. कोई उनके पास पैसे नहीं थे इतने, मॉडरेट मीन्स से थी फैमिली, बट कुछ ना कुछ करके the boy reach Canada. And after one week he was stabbed in the metro, और जो भी उनका सबवे होता है, एंड ही वाज डेड। तो मैं लाइफ से बहुत सीखती हूँ। तो मेरा मानना है कि आपके मन का हो तो अच्छा, उसके मन का हो तो और भी अच्छा, क्योंकि उसमें भी आपके कहीं ना कहीं भलाई होगी। कि वो जो आ, हमारी हायर इंटेलिजेंस, मैं उसको हम, हमारी हायर इंटेलिजेंस ही बोलती हूँ, उसको दिखता है, उसका बर्ड आई व्यू है, उसको दिख रहा है कि ये रास्ते पे आगे जाओगे तो आगे खड्डा है। आपको नहीं दिख रहा है कि आप ग्राउंड लेवल पे हो, आपको लग रहा है हाँ यही रास्ता है, ये प्रोजेक्ट मिल जाए ना बस मेरी लाइफ सेट है। कितने प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिन्होंने शुरुआत में लगता था हाँ यार ये हो गया ना मेरा करियर सेट हो जाएगा, और वो उनका सबसे बड़ा डिज़ास्टर निकलता है। मैं एग्जाम्पल्स नहीं देना चाहूँगी, लेकिन आप देखिएगा, समझने वाले समझ भी सकते हैं, बहुत बारी होता है ऐसा।
<laughs> होता है, यस, होता है ऐसा।
तो have faith in a higher power, have faith in yourself first and then have faith in higher power, क्योंकि वो जो मज़ा आएगा ना वो दोनों के डांस के साथ ही आएगा, दोनों के मेल के साथ ही आएगा। ये वन मैन शो है ही नहीं।
स्पेसिफिकली हीलिंग के एस्पेक्ट में manifestation को कैसे यूज़ किया जा सकता है? Those who are going through any kind of physical ailment and if they want to heal themselves, उसमें आप क्या लोगों को सिखा सकते हैं थोड़ा?
तो आ, ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट ही है। पहले तो ऑफ कोर्स हीलिंग आप manifestation से अचीव कर सकते हैं, और मैनिफेस्ट करने के लिए आपको हीलिंग करना बहुत ज़रूरी है। आपको अगर लाइफ में मैनिफेस्ट करना है, जैसे कि ओके हेल्थ की बात हम करते हैं, पैसा भी मैनिफेस्ट करना है, उसके पहले आपको हीलिंग करनी पड़ेगी। मतलब कि पहले आपको हेल्थ ही मैनिफेस्ट करनी पड़ेगी। और हीलिंग का मतलब क्या है कि हम लोग समझते हैं कि हमारी ये जो डिजीज़ेस होती हैं, जो भी डिजीज़ हैं, लाइफस्टाइल जो डिजीज़ेस हैं, they are कहीं बाहर से आ रही हैं, इन्फेक्शन भी है तो बाहर से हो रहा है, बाहर की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ हो रही है मतलब कि डाइट की प्रॉब्लम होगी। All of your lifestyle diseases are somewhere connected to excessive stress and anxiety.
और ये आज हम समझते हैं कि ये कैसे होता है। तो जो हमारे योगिक सिस्टम है उसमें हमारी सिर्फ ये फिजिकल बॉडी नहीं है, ये सिर्फ वो बॉडी है जो आपको दिखती है, आप फाइव सेंसेस से इसको परसीव कर सकते हैं। इसको कहते हैं हम अन्नमय कोश। इससे सटल होता है हमारा प्राणमय कोश, जिसमें हमारी 72,000 नाड़ीज हैं, हमारे चक्र हैं, जिसमें हमारा सारा लाइफ फोर्स पूरी सिस्टम में सर्कुलेट होता है। इससे सटल है आपका मनोमय कोश, आपकी mental emotional body. Simply put, वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन उसको अगर हम बहुत सहजता से समझें, just for the sake of understanding, तो thoughts and emotions is the manomay kosh, and subtler than that is the vijnanamay kosh. ये आ गया आपका subconscious aspect. Beyond this is the anandamay kosh, उसके ऊपर आपका कोई कंट्रोल नहीं। तो विज्ञानमय कोश को भी हम एक ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं। सो जो फर्स्ट थ्री जो हैं, they are deeply intertwined and they completely impact each other. मतलब क्या है उसका कि आपके माइंड में जो भी स्ट्रेस चल रहा है, स्ट्रेस आजकल तो सिर्फ माइंड का है, एंग्जाइटी भी माइंड में है, तो जो भी स्ट्रेस और एंग्जाइटी आपके माइंड में चल रही है, मतलब कि मनोमय कोश आपका डिस्टर्ब हो रहा है। थॉट्स है तो मतलब कि एनर्जी है, वो एनर्जी होगी अब डिस्टर्ब, वो डिस्टर्ब एनर्जी आपके प्राणमय कोश को अफेक्ट करेगी। It will disturb the flow of prana in the body. और लाइफ फोर्स का मतलब है प्राण, जिस, जिस पे आपका पूरा सिस्टम चल रहा है। हमें पता है कि आर्टरीज ब्लॉक होते हैं तो क्या होता है,
राइट,
हेल्थ पे इफेक्ट आता है। सेम वे जब प्राण भी ब्लॉक होएगा, प्राण उसका सटल फॉर्म ही है ना, प्राण जब आपका लाइफ फोर्स भी ब्लॉक होगा तो हेल्थ पे अफेक्ट आएगा। And it starts from the energy starting getting block, stress anxiety हुई, उससे आपकी एनर्जी डिस्टर्ब हो गई, एनर्जी डिस्टर्ब हो गई, then your physical body will start showing signs of disease.
right,
तो योगिक सिस्टम में सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि चाहे आपकी एलिमेंट फिजिकल हो, आपको काम माइंड से स्टार्ट करना पड़ेगा। What that means is, yogic system में ये दिया हुआ है कि जब पहले कोई डिस्टर्बेंस आती है तो वो साइकोलॉजिकल स्पेस में आएगी और इस स्टेज पे वो हंड्रेड परसेंट रिवर्सिबल है।
ओके,
थोड़ी टेंशन हो गई, थोड़ा एंग्जाइटी हो गया, थोड़ा सा स्ट्रेस हो गया, जो भी है वो हंड्रेड परसेंट रिवर्सिबल है।
आपने उसके बारे में कुछ नहीं किया, then it will become psychosomatic. First it was only psychological, then it will become psychosomatic. मतलब कि अभी थोड़ा थोड़ा बॉडी में आ रहा है, थोड़ी बॉडी में टेंशन फील हो रही है आपको, तब भी it is a big percentage is reversible, big percentage is reversible.
Okay.
वो भी आपने एड्रेस नहीं किया, then gradually it will become somatic. Over time nature आपको, प्रकृति आपको बहुत टाइम देती है कोर्स करेक्ट करने के लिए। अभी समय है संभल जाओ, समय है संभल जाओ, बट हम अपनी धुनकी में रहते हैं। So then it comes to somatic, मतलब कि बॉडी में आ गई, तब भी कुछ परसेंटेज होता है जो हम रिवर्स कर सकते हैं। मतलब कि डायबिटीज़ अब आ गई है, हाइपरटेंशन अब आ गई है, फिर भी हम कहते हैं हम लाइफस्टाइल बदलेंगे तो वो बदल सकती है। तब भी आपने कुछ नहीं किया, हमने कहा, आपने सोचा कि हम सिर्फ दवाई खा लेंगे, सिम्टोमेटिकली हम उसको मैनेज कर लेंगे, तब भी आपने कुछ डीप वर्क नहीं किया। डीप वर्क किस पे नहीं किया, आप नोटिस करिए, स्टार्ट कहाँ से होता है, साइकोलॉजिकल, और वो वहीं का वहीं है, तभी वो प्रॉब्लम इंटेंसिफाई हो रही है। आपने तब भी वो साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंसेस को नहीं करेक्ट किया, then it will become organic, तब ये, ये लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस बनती है।
तो इसमें एनर्जी लेवल पे कई लोग जो ब्लॉकेजेस की बात करते हैं कि माइंड से बॉडी में आने के बीच में कुछ एनर्जी में भी होता है, does it happen?
of course वही तो, वही तो, जब आपके दोनों बॉडीज कनेक्टेड हैं, आपकी जो माइंड, जैसे माइंड चलेगा ना, वैसे ही आपकी एनर्जी बॉडी में डिस्टर्बेंसेस आएंगे।
Okay. जी।
आपकी थॉट इमोशन एनर्जी तो है, आपके थॉट्स और इमोशंस की एनर्जी जो है आपकी बॉडी के हर एक सेल को, फिजिकल सेल को अफेक्ट करती है। इसीलिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जो एनर्जी हीलिंग की भी बात करते हैं, तो नॉर्मली जब एनर्जी हीलिंग की जब बात आती है, जब आपने कहा manifestation एंड एनर्जी हीलिंग की, तो हम पहले सोचे कोई और आके हमें हील करते, हीलर के पास चलते हैं, कोई तो हमारे चक्रों को बैलेंस करेंगे, कोई हीलिंग की कुछ रेकी हो गई, प्राणिक हीलिंग हो गई, बहुत पावरफुल साइंसेज हैं। Here I would like to share, when I started my journey, उसमें started my journey into spirituality, क्योंकि वो प्राणिक हीलिंग और रेकी से कनेक्टेड है, क्योंकि स्टार्ट वो वहीं से हुई थी। तो हीलिंग की जब हम बात कर रहे हैं तो ये बात है 2004-2005 की। I am already established fitness coach, physical fitness coach, और माइंड की पावर का मुझे समझ आ रहा है। तो I am like, हाँ माइंड हम सॉर्ट आउट कर लेंगे, स्ट्रेस को निकाल देंगे, तो बस हेल्थ तो गारंटीड है।
And then my father was diagnosed with cancer and उनकी तो लाइफ uh, में very clean eating and very simple lifestyle, कोई फ्लॉज वो बैड हैबिट्स भी नहीं थी। तो वो एक थोड़ा, and sportsman, he was a national level hockey player and a businessman, but उनकी पैशन था हॉकी खेलना, then could not pursue that career.
Okay, ओहो,
But जब आपके आइडल होते हैं ना, ये फिटनेस है, ये दिस इज ग्रेटली फिट, तो वो then he was diagnosed with cancer. तो बहुत सवाल उठे कि अब ये क्या मिसिंग एलिमेंट है। डाइट भी क्लीन थी, एक्सरसाइज भी कर रहे थे, फिटनेस भी था, रोज डिसिप्लिन भी था, तो ये क्या हुआ? And then I unfortunately lost him to cancer. और उसके एक, when we found out that my father was, एक दो दिन की बात है, he was not going to make it, we found out my brother's son has cancer. वो सात या आठ साल के थे। उसने तो हम सबको बिल्कुल हिला दिया कि अब ये क्या है, ये कैसे हो सकता है, वो तो बच्चा है, उसने क्या, उसने तो अपना अब लाइफ को अभी तो जिया ही नहीं, तो उसको मैन हैंडल मिस यूज़ कैसे करेंगे लाइफ। और we unfortunately lost him also to cancer. लेकिन आप जब हम एक्सेप्टेंस की बात करते हैं ना, जब ट्रॉमा का जब एक्सेप्टेंस आता है तो हमें समझ आता है कि लाइफ में जब पेन आती है ना, तो वो कुछ सिखाने के लिए आती है। जैसे भी पेन हो, वट एवर इट इज़, उससे आप कुछ सीखोगे। जैसे ही आप एक्सेप्ट करते हो कि एक्सेप्टेंस करना बहुत मुश्किल होता है, बट व्हेन यू एक्सेप्ट, आपको उसका पॉइंट समझ आ जाए कि ऐसा इससे ये मुझे क्या सिखा रहा है। And for me it was, एक सवाल आता था कि अभी लाइफ का पर्पस क्या है। मतलब कि आप आए, आपने पूरी फैमिली बनाई, रिश्ते बनाए, एंड ओवरनाइट यू गॉन, वो इंसान चला गया, मैं भी चली जाऊंगी, तो पर्पस क्या था आने का? मतलब कि ऐसे गोल गोल घूम रहे हैं, मतलब कि पॉइंटलेस, बॉडी लो, फैमिली बनाओ, पैसे कमाओ और मर जाओ, फिर बॉडी लो, ऐसे करते जाओ, मतलब ये तो गेम हो गया ना। It sparked my spiritual journey. I am deeply indebted to my father's soul, my nephew soul, कि जो भी अनफॉर्चुनेट हैपनिंग्स हुई, उससे जो सवाल मेरे अंदर उठे, उससे मेरी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस चालू। कोई चीज़ हमें डिस्ट्रॉय कर सकती है, कोई चीज़ हमें ऊंचाई तक भी लेके जा सकती है। और जब हम डेथ की बात करते हैं ना, तो ये इतना डीप टॉपिक है। I hope at some point you do speak about it, क्योंकि एक चीज़ जो आपकी लाइफ में, सबकी लाइफ में सर्टन है, उसको एक्सेप्ट करने में, उसके बारे में सोचने से भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं वो जो हुआ लाइफ में, उससे मेरी जो जो स्पिरिचुअल सीकिंग है दैट स्टार्टेड. और मेरे को एक माइंड uh, पे एक वो स्टार्ट होगा, मुझे हीलिंग करनी है।
क्योंकि जब आपकी स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट होती है तब आपको आ, आप पढ़ते हो, you understand everything is one, and I was feeling it. I was feeling such a tremendous level of oneness. ये क्यों हो रहा था मुझे भी नहीं पता। ग्रेस, गॉड्स ग्रेस, कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मेरी हद कहाँ ख़त्म होती है, मेरी फिजिकल एग्जिस्टेंस कहाँ ख़त्म होती है और दूसरे की कहाँ स्टार्ट होती है, मुझे पता ही नहीं है। मुझे सेपरेशन ही समझ नहीं आ रहा है कि everything is one, it's all him, it's all me. अब स्टार्ट हुआ हीलिंग, मुझे हीलिंग करना है, मुझे आ, बस I will give my life force for healing. तब मैंने प्राणिक हीलिंग सीखा, मैंने रेकी सीखा, और आप मानेंगे योगेंद्र जी, वो विद्या इतनी पावरफुल है। और I used to volunteer at a orphanage, क्योंकि मुझे उससे पैसा नहीं कमाना था। हीलिंग uh, मुझे it was naturally flowing from me. I used to teach manifestation in an orphanage. उसमें से बहुत से लोग सीख के they establish themselves and they still send me emails, ma'am जो आपने सिखाया था हमें इतने साल पहले, that is the reason why we are where we are today. तो वो जो दुआएं मिलती हैं उनका अलग है, वो आपको भी मिलती होंगी, आपको भी पता है। तो वो जब मैं हीलिंग कर रही थी तो एक दिन ऐसा हुआ कि ऑर्फनेज में I was healing the main जो उनकी हेड होती हैं मिस, उनका नाम आई कीप it, तो उनको मैं हीलिंग कर रही थी, उनको आर्थराइटिस था and she could not climb up and down the stairs. और वो भी हम बहुत ही मीडियम uh, के वे में करते कि हम सिर्फ मीडियम हैं। तो uh, मैं जैसे वो उसका जो प्रोटोकॉल होता है वैसे मैंने उनको हीलिंग दी। Next day with all humility I am saying कि she was climbing the stairs.
Wow,
और मैं जब ने uh, उनको मिली uh, दो तीन दिन के बाद, उनकी आंखों में आंसू, और उन्हें मुझे ऐसा दर्जा दे दिया कि मेरी आंखों में आंसू, और मुझे अंदर वो भी पता है कि दिस इज़ नॉट ट्रू, मेरा लेवल वो नहीं है कि आप जिससे मुझे कंपेयर कर रहे हो। मुझे मेरी इतना तो पता है कि no no you talk comparing me to a level. लग रहा है कल से मेरे को एक दिन पहले से तो लग रहा था, मैंने कहा मेरी ईगो ना बढ़ जाए कि अगर आप मुझे ऐसा औहदा दे रहे हो, मैं नाम भी नहीं ले सकती कि मुझे वो किन से कंपेयर कर रहे हो। और uh, मैंने कहा this is not good for a for a seeker कि ईगो पहले ही बढ़ जाए आपकी, अभी तो कुछ काम भी नहीं किया है। और मैं उनको बोल रही हूँ ये मेरा कुछ है ही नहीं है, तो सब ईश्वर की कृपा है। नहीं आप ही आप ही नहीं किया, आप ही नहीं किया। तो मैंने कहा नहीं ये ये गलत हो रहा है, ये ये सही ट्रैक नहीं है। और आ, वो मेरे एक स्टेटमेंट आई, और ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स इतना ब्यूटीफुल है कि मेरे को कहीं ना कहीं महसूस हो रहा है कि कोई तो एनर्जी है मुझे गाइड कर रही है। और तब मैं वो बुक पढ़ रही थी, ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी।
ओके,
तो उसमें महाअवतार बाबा जी हैं, जो एंटिटी हैं, जो आ, जिनको आ, शिव का रूप बोलते हैं, भगवान शिव का रूप बोलते हैं।
तो मेरे को लग रहा है कि वो मुझे गाइड कर रहे हैं। और उस दिन मैं शाम को अकेले बैठी थी मेरे लिविंग रूम में और मैं एक लाइन पॉप आउट की। तो इस ये नरेट करने का मतलब है कि जो भी वो इंटेलिजेंस है, जो भी वो शक्ति है, वो आपको साइंस देती है। ज़रूरी नहीं कि वो शरीर में आके बोले, वो साइंस देंगे आप। आपको सेंसिटिव होना है उसको पकड़ने के लिए, उसको समझने के लिए और उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। उसमें एक लाइन आती है कि जब आप एक स्पिरिचुअल साधक हो तब आपकी जो स्पिरिचुअल प्रोग्रेस है इट इंटेंसिफाइज मैनी फोल्ड्स अगर आपको गुरु मिल जाए फिजिकल बॉडी में। और आप मानोगे योगेंद्र जी, वो बुक मेरे हाथ से छूट गई
अच्छा।
और मेरे आंसू, मेरे आंसू, तब तक मैंने, मेरे को कमी महसूस नहीं हुई थी गुरु, गुरु मेरे को लग रहा था बाबा जी हैं, वो हेल्प कर रहे हैं। बचपन में बच्चे होते ना ऐसे, they have the fancy thoughts, Baba ji there, that is enough. और मेरे को वो हिट किया अंदर से और मेरे आंसू आंसू, अकेली बैठी हुई हूँ, कितनी फनी फनी सीन होगा, कोई देखेगा क्या कर ये रो क्यों रही है मैडम। तो आंसू मैंने, और मैं ऐसे ना जैसे मेरे को अगली सांस नहीं आई और मैं ऐसे हवा में देख के बाबा जी को ही बोल रही थी, मेरे को दिखते नहीं थे, ऐसा कुछ नहीं है, बट I could feel जैसे कुछ मेरा रिश्ता है। तो हक से बोल रही हूँ, हक से मैं उनको बोल रही थी, you send me my guru now, नहीं तो मैं ये सब छोड़ दूंगी।
अच्छा,
मुझे अभी तक याद है ये, आप अभी भी जो आपने मुझसे अभी तक क्यों नहीं बताया कि this is so important for me, send me my guru now. और मैं रोती गई। और उसको जब कहते हैं जैसे guru appears when the disciple is ready. मेरे जो गुरु हैं उनका नाम है योगीराज, योग मार्तंड योगीराज सिद्धनाथ जी।
क्या बात है।
और उनका, उनको हम सब जो उनके डिसाइपल्स हैं उनको प्यार से गुरुनाथ बोलते हैं। He is a Kundalini Kriya Yoga master.
Okay,
बहुत आई मेरे हिसाब से बहुत कम गिने चुने जो मास्टर्स हैं, I don't know अगर कोई हैं भी और कि नहीं, हो भी सकते हैं, but he is a living master. और कैसे मैं उनके आश्रम पहुंची, क्योंकि वो आश्रम भी एक फॉरेस्ट के अंदर है, तब गूगल मैप्स नहीं थे, कुछ नहीं था। अपने आप ही यहाँ से लेफ्ट ले लो, यहाँ से राइट ले लो, करते करते पहुँच गई। और योगेंद्र जी आप मानेंगे कि जैसे जैसे मैं गेट तक पहुँच रही हूँ, जो सारी वो जो अंदर एनर्जी थी ना, अपने आप वो शांत हो रही है, सेटल हो रही है।
सेटल हो रही है, ओके।
और फीलिंग आ रही, बड़ी होमली फीलिंग आ रही है कि मैं I know this, I know, ऐसे विजुअल रिकग्निशन नहीं है, मैंने ऐसे नहीं बोल रही कि मैंने वो जगह देखी थी कहीं, ऐसा नहीं, वो एनर्जी रिकग्निशन है कि मुझे महसूस हो रही है कि मैं, it's what do you say, it matches my energy और आई मैच दिस एनर्जी. ऐसी फीलिंग आ रही है कि आई एम रीचिंग होम. और आश्रम पहुँचे, वहाँ पे कोई उस समय तो कोई नहीं थे, तो उन्होंने कहा कि गुरुनाथ नीचे आ, साधना कर रहे हैं, नीचे उनका अंडरग्राउंड रहता है, तो आप मंदिर में जाइए। वहाँ पे 1.25 टन का मर्क्यूरी शिवलिंग है।
अच्छा।
और मर्क्यूरी शिवलिंग मतलब कि, और खुले में है, वो केसिंग में नहीं है। और जो साधक हैं, जो समझते हैं कुछ Spirituality के बारे में बारे में वो मर्क्यूरी का एस्पेक्ट आप समझते होगे, इट्स अल्केमी। मर्क्यूरी को कंसोलिडेट करना बहुत सिद्ध साधना होती है, आसान नहीं है। और 1.25 टन मर्क्यूरी को करना वो गुरुनाथ ही कर सकते हैं। और जब गुरुनाथ आए, I just knew, मेरे सिर्फ आंसू निकले, मन में ही बोल रही थी कि कहाँ थे आप इतने समय। And I just, and that is it, that is the end of end of. अगर कोई मुझसे पूछे ना आपको मिल गए गुरु, आपको क्या मिला, मतलब कि what did you achieve, ऐसे मेरे सवाल ही खत्म हो गए।
<laughs>
I have no questions, there only answers. आपको कुछ दुविधा हो, आप आंख बंद करो, गुरुनाथ से पूछ लो, the answer will appear.
Wow.
तो हम जब बात करते हैं, आजकल बहुत ये चर्चा भी होती है, in fact I think you should ask me this question, गुरु वाला क्वेश्चन है जो आपका, तो कि गुरु की इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों गुरु ज़रूरी है। तो हमें लगता है कि हमें किंडरगार्टन में ए बी सी डी सिखाने के लिए गुरु लगते हैं, आचार्य लगते हैं, टीचर लगते हैं। हमें बिजनेस सीखने के लिए टीचर लगते हैं, मैथ सीखने के लिए टीचर लगते हैं, मैनेजमेंट सीखने के लिए टीचर लगते हैं। और ये इस जगह की बात है जिस डिमेंशन को हम जानते हैं, जो हम देख सकते हैं, फाइव सेंसेस सेंसेस से परसीव कर सकते हैं। तो हमें क्या लगता है ऐसी डिमेंशन जिसके बारे में हम कुछ नहीं जानते, और जो मास्टर्स वो डिमेंशन को जीते हैं, वो पूरी जर्नी ट्रैवल कर चुके हैं, हमें उनकी हेल्प नहीं लगेगी, और वो आते ही हैं हमें हेल्प करने के लिए। और गुरु तो आपकी लाइफ में बहुत हो सकते हैं, सदगुरु तो एक ही रहेंगे। और सदगुरु वो होते हैं जिनके पास आपका जन्मों का रिश्ता है, वो जन्मों से आपकी साधना वो मॉनिटर कर रहे हैं, कहाँ पिटफॉल्स आएंगे, क्या आ, मेरे बच्चे को चाहिए, मेरे डिसाइपल को चाहिए, what do they need, what do they need, not what do they want. उसके लिए ज़रूरी क्या है, थोड़ी पेन ज़रूरी है तो वो भी रहेगी।
और ये एस्पेक्ट हर जगह से हीलिंग से कनेक्टेड है। कैसे? जो आपकी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस है वो आपकी हीलिंग से भी कनेक्टेड है।
वाओ।
जितना आप स्पिरिचुअली अवेयर होंगे, आप अपनी हीलिंग, आप अपने पेन को अलग नज़रिए से परसीव करेंगे। कि आपको अगर स्पिरिचुअली थोड़ी समझ है कर्म की, स्पिरिचुअली आप समझते हैं जो चीज़ हो रही है वो कहीं ना कहीं सुनिश्चित है, बहुत हद तक, नॉट टोटली, और उसको एक्सेप्ट करना, पेन को हैंडल कैसे करना, all of these become easier, relatively easier, जब आप को या तो आप स्पिरिचुअल पाथ पे हो, और सबसे बढ़िया बात है कि आप किसी सदगुरु की शरण में। और मैंने जो भी मैंने सीखा है, जो भी मैंने समझा है Spirituality के बारे में, मतलब it's like a drop in the ocean, लेकिन वो भी मैंने उन्हीं से सीखा, उन्हीं से सम, समझा है। और जब हम अ, अपनी पेन की बात करते हैं ना, हीलिंग में पेन, चाहे वो साइकोलॉजिकल हो चाहे वो फिजिकल हो, we are talking about pain. तो फिजिकल पेन एक चीज़ है, सफरिंग बिल्कुल अलग चीज़ है। ये मेरे साथ क्यों हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए, देखो वो तो ऐसा है, अभी ये आगे जाके क्या होगा, this is a part of suffering. तो सतगुरु will can will almost always not interfere with the happening of that event. उनको पता है आपको वो कर्म काटना पड़ेगा, वो उनकी उसकी इंटेंसिटी कम कर सकते हैं और वो आपको प्रैक्टिसेस देते हैं उसकी इंटेंसिटी को कम करने की, लेकिन वो आपकी सफरिंग हटा सकते। और इसका फिजिकल एग्जाम्पल मेरे साथ हुआ था, बहुत बहुत विचित्र था वो। मैं गुरुनाथ के आश्रम में थी और पता चला गुरुनाथ बाहर आ गए, तो मैं भागते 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 गई और उसमें मेरा पाँव मुड़ गया और गंदा मुड़ गया। तो ये जब तक मैं वो उधर पहुँच, मेरे को लगा ये तो गया, ये तो उसको कुछ मेजर टेंडन में या जो भी लिगामेंट में हुआ है, फ्रैक्चर नहीं था। और जब तक पहुँचे वो सूझता जा रहा है अभी, और इतनी पेन कि मैं चल नहीं पा रही थी। और गुरुनाथ निकले, उन्होंने कहा कि क्या, what is it, why why are you limping? अच्छा गुरुनाथ नथिंग, ट्विस्ट हो गया, कर्म कट रहा है, गुरु के आश्रम में कट रहे हैं, मतलब कि सस्ते में निपट रही हूँ मैं, सस्ते में निकल जाएगा बहुत बड़ा कर्म। सो मैंने कहा ठीक है, और स्मॉल थिंग इट्स ओके. मैं चली गई, मैं तो बॉम्बे चली गई वापस। उनका आश्रम है सिंहगढ़ में, जो पुणे से फ्यू किलोमीटर्स दूर है।
ओके।
और
जहाँ पे वो लिंग भी है उसी की बात कर रहे हैं, मरकरी वाला जो लिंग है।
जा, यस, जहाँ यस वहीं पे शिवलिंग भी है, तो उसको कहते हैं सिद्धनाथ फॉरेस्ट आश्रम।
ओके।
तो मैं तो बॉम्बे आ गई उसके बाद, तो मैंने दो एक दो दिन उसी दिन पेन किलर खाया था, उसके बाद मैंने पेन किलर नहीं खाया और बैंडेज करती गई, वर्कआउट भी स्टार्ट हो गया और मतलब मेरी कोई रूटीन में बाधा नहीं आई। पेन था, हल्का हल्का पेन चल रहा था, but I am not stopping my workout, मैं ट्रेनिंग पे भी जा रही थी। फिर पंद्रह बीस दिन के बाद मैं स्वेलिंग वहीं है, मतलब कि पूरा सूजा हुआ था पाँव और हल्की सी पेन थी। तो मैं डॉक्टर के पास गई, मैं कहा एक बार चेक करा लेती हूँ। तो उन्होंने कहा कि एक्सरे निकाला, तो उन्होंने कहा कि आप चल के आए हो? मैंने कहा हाँ। कहते चल के दिखाओ। मैंने कहा ठीक है, तो मैं चल गई। कहते पाँव में तो फ्रैक्चर है, लेकिन हेयर लाइन फ्रैक्चर है लेकिन है, लेकिन मैं क्या करूँ, उसको कास्ट में क्या डाल के करूँ या किसी भी बैंडेज क्यों करूँ, आप तो चल रहे हो ठीक ठाक, अपने आप हो जाएगा ठीक, जाओ घर।
अच्छा। हाँ। <laughs>
सो देयर इज, उन्होंने वो इवेंट नहीं बदलेंगे, वो आपकी सफरिंग निकाल देंगे। तो मेरा माइंड तो जा ही नहीं रहा था कि अरे ये प्रॉब्लम भी है। So this is what happens with Guru Kripa on the spiritual path, and it is endless, endless.
So अभी आपने Spirituality की बात की, ओवरऑल हीलिंग में तो Spirituality का रोल बहुत रहता ही है, बाकी सक्सेस में आप क्या रोल देखते हो Spirituality का in terms of material success की अगर हम बात करें तो what is the role of spirituality in that?
But before we go to the role of spirituality in material success, बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके पहले मैं जो हीलिंग का जो Spirituality का एस्पेक्ट दिया उसका अभी मैं मेंटल इमोशनल एस्पेक्ट और फिजिकल एस्पेक्ट भी बोलती हूँ। तो हीलिंग के लिए सबसे पहले चेंज होगी, मैंने आपको बोनस दिया था कि Spirituality होगी तो परफेक्ट, ग्रेट।
Okay.
नहीं भी है, अभी आपको स्पिरिचुअल अवेकनिंग नहीं भी हो रही है, आपको ड्रॉ नहीं आ रहा है, आना चाहिए, होप आ जाए कुछ हमारा सुन के, लेकिन नहीं आ रहा है तो पहले अपनी लाइफस्टाइल सुधारें। You have to have to understand कि आपका प्राण अगर अच्छे से फ्लो नहीं करेगा तो प्रॉब्लम आई, और आपको इंजरी भी है, उसकी हीलिंग के लिए भी आपका प्राण फ्लो करना चाहिए। वो एनर्जी वहाँ पे जाएगी और हील करेगी। हीलिंग डॉक्टर थोड़ी करता है, वो तो ड्रेसिंग करेंगे डॉक्टर। हीलिंग तो इंटरनल प्रोसेस है और उसमें हमारा mindset बहुत मायने रखता है। इसकी स्टोरी मैं बताती हूँ। जब मेरे को, and I was twenty years old, I had osteoporosis, जो uh, किसी ट्वेंटी ईयर को नॉर्मली नहीं होता, वो मेरी गलती की वजह से हो गया था।
जैसे ही मेरा mindset शिफ्ट, शिफ्ट हुआ from feeling sorry for myself to feeling really blessed कि मेरी प्रॉब्लम टेम्प्रेरी है, मेरी हीलिंग एकदम फास्ट हो गई, क्योंकि उसमें एनर्जी वेस्ट नहीं हो रही सॉरी फील करने में, वो एनर्जी वो काम कर रही है जो उसको करना चाहिए। तो आपका लाइफस्टाइल बदलना, आपके mindset बदलना, आपका नेचर से कनेक्शन बदलना, you can connect with nature to enhance your healing.
Right, आजकल तो बहुत ज़रूरी भी है वो, लोग ज़्यादा मोबाइल पे ही लगे हुए हैं तो।
अरे थाउजेंड एंड वन परसेंट।
राइट।
बहुत रिसर्च ये बता रही है कि हमारा जो कनेक्शन है अर्थ से, अभी तो सूर्य पे मैं आती हूँ, अर्थ से भी कनेक्शन है, हम हमेशा जूतों में होते हैं, इंसुलेटेड हैं, तो वो जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिकल करंट, जो टेंशन हमारे अंदर क्रिएट होती है वो अंदर ही रहती है। हम नंगे पैर थोड़ा घास पे चलते हैं, थोड़ा मिट्टी में चलते हैं, तो वो एनर्जी हमारी जो पृथ्वी जो माँ है वो अपने अंदर ले ली। So it balances our electromagnetic energy as well. हमारी टेंशन्स को भी वो बैलेंस करता है, connecting with the earth. Now Surya, connect with the sun. आपकी जो हीलिंग प्राण है वो मेनली कहाँ से आता है? हमें लगा खाने से आ रहा है, लेकिन एक्चुअली कहाँ से आ रहा है? वो सूर्य से आ रहा है। प्लांट जो है वो सूर्य की एनर्जी खींचते हैं, वो क्लोरोफिल का जो भी प्रोसेस है वो प्रोसेस यूज़ करके वो सूर्य की एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं यूजेबल एनर्जी में, जो फिर हम यूज़ करते हैं। और जो लोग अगर एनिमल, I mean जो मीट भी खाते हैं, वो भी वो एनिमल वो प्लांट को खाएगा, वो प्लांट वो हम फिर वो एनिमल को खाएंगे, बट सोर्स क्या था? वो सूर्य। So you can connect with the sun, not can, you should connect with the sun. ये बहुत ब्यूट, पावरफुल प्रैक्टिस गुरुनाथ देते हैं। It is called Siddhanath Surya Yoga, जो आप सूर्य की एनर्जी यूज करके अपने आप को एक प्रोटेक्टिव शील्ड बनाते हो। पहले तो प्रोटेक्शन भी ज़रूरी है ना, कि इतनी नेगेटिविटी है तो उससे प्रोटेक्ट करना, और फिर अपने अंदर की जो नेगेटिविटी है उसको हम बाहर फेंकते हैं। But using the energy of the sun, आपको इतनी एलैबोरेट प्रैक्टिस भी नहीं करनी, तो दो मिनट सुबह उठ के सूर्यदेव को देखें, उनके दर्शन लें और उनको प्रणाम करें। उनकी एक take a deep breath in, hold और let go of the negativity. इतना कर सकते हैं। और ये साइंस भी बोलती है कि morning the moment you look at the sun, आपकी पूरी जो बॉडी है वो एक रिदम में आती है, आपका सोने का टाइम डिसाइड हो जाता है। Can you imagine your whole body wakes up जैसे ही सनलाइट आपकी आंखों में पड़ती है। ये मॉडर्न साइंस। और जैसे ही आस, वो क्या कहते हैं, लाइट आंख में पड़ती है, आपकी बॉडी का टाइमर सेट हो जाता है कि रात को ये समय पे आपका जो स्लीपिंग का जो हार्मोन है, केमिकल्स है, वो रिलीज होंगे और आपको नींद आ जाएगी। So getting back into the circadian rhythm, जो इंसान रात को जागेगा, सुबह सोएगा, अनफॉर्चुनेटली कई लोगों को करना पड़ता है, जिनका जॉब अगर नाइट का है, नाइट की ड्यूटी है, फिर भी कहीं ना कहीं Connect with nature. शाम का सूर्य के दर्शन करें, चार बजे भी तो सूर्य जब सेट हो रहे हैं, उसके पहले उसके पहले धन्यवाद बोलो। हम खाते कैसे हैं? जब आप खाना इंजेस्ट कर रहे हो वो भी प्राण है। सो सिंपल फंडा है इसका Yogendra ji, think of everything as energy.
Right.
Everything, खाना भी एनर्जी है। और जो भी रिलेशनशिप है आजकल स्पेशली फूड के साथ, वो है बड़ा गिल्ट बेस्ड। ये खाएंगे तो पेट बढ़ जाएगा, ये खाएंगे तो हिप्स बढ़ जाएंगे। तो आ, मेरा कहना ये है कि पहले जो भी है, या तो कोई गलत खाओ मत, खा रहे हो तो उसको प्रणाम करके खाओ।
हाँ, गिल्टी मत फील करो।
हाँ, पहले तो खाओ ही मत, खा रहे हो तो उसको मॉडरेशन में खाओ। मॉडरेशन में बड़ा सुंदर शब्द है ये, मॉडरेशन। मॉडरेशन में जहर भी खाओगे तो भी नहीं करे, खाना मत, लेकिन मॉडरेशन में कोई भी आ, क्या कहते हैं पॉइजनस चीज़ भी होगी ना, अगर वो इतनी से ग्राम में होगी तो नुकसान नहीं करती है, ये साइंस समझती है इस बात को। तो लेकिन ये डायनामिक समझो, वो खाने से ज़्यादा जो डैमेजिंग है वो है आपका गिल्ट। वो एनर्जी है, थॉट है, जो आप खा रहे हो फिर वो खाना वही करेगा जो आपने सोचा है। और जब हम अपने लाइफस्टाइल पे काम करते हैं, जिस विच ऑल्सो इंक्लूड्स प्राणायाम, अरे pranayama, breath work very important, क्योंकि उन्हीं से माइंड मैनेज होगा। जब आप वो सब चीज़ करते हो तो आपके पूरे सिस्टम में एक तरह का बैलेंस आता है, और ये बैलेंस जब आता है तब आप समझोगे कि मॉडरेशन क्या होता है। Moderation is the by product of this balance. कि आप खाना खा रहे होगे, आपको अंदर से सिग्नल महसूस होता है कि भर गया पेट, अभी stop eating, and you stop eating. आप एक पानी पूरी खाओगे और आपको इतनी सेटिस्फैक्शन हो जाएगी कि आपको दूसरी खाने की ज़रूरत नहीं है। प्लेट नहीं खानी पूरी या दो प्लेटें नहीं खानी पानी पूरी की, एक में संतुष्टि हो जाएगी। आप एक चॉकलेट का पीस खाओगे एंड you feel हो गया, I am satisfied. How wonderful is that. तो जब वो अंदर से बैलेंस आएगा, आपका जो रिलेशनशिप फूड के साथ है वो भी बदलेगा। तो अन्न है पूर्ण ब्रह्मा। एक और है जल, पानी। जब सुबह उठें एक ग्लास पानी ज़रूर पिएं। और ये सब हीलिंग से कनेक्टेड है, because आपका जितना सिस्टम वाइब्रेंट होगा, जितनी एनर्जी अच्छे से फ्लो करेगी, जितना माइंड शांत होगा, वो आपकी जो भी प्रॉब्लम है बॉडी में या लाइफ में, हम सक्सेस की बात करेंगे इसके बाद, आपको इतना असिस्ट करेगा because सब सब काम एनर्जी से ही होने वाला है। सो, आपका जो गोल है वो अपनी एनर्जी को इंटीग्रेट करना है, उसको वाइब्रेंट बनाना है, और ये सब उसके टूल्स हैं। पानी कैसे पिएं? देखो हम इतनी उम्र में आके अभी समझ रहे खाना कैसे खाएं, पानी कैसे पिएं, धरती और सूर्य से कैसे कनेक्ट करें, but it's never late, never too late. तो ग्लास जो पानी का है, सुबह एक पानी का ग्लास लें, उसको हाथ में पकड़ें, उसको देखें दो सेकेंड, तीन second, and then that's it. जिससे कुछ आपको कुछ आप कुछ जाप करते हैं, ओम बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, आप किसी भी धर्म के हों, उसको या तो सिर्फ इतना ही बोल, thank you for nourishing my body, mind and soul, and then ingest it with awareness. कितना टाइम लगेगा आपको पानी पीने के लिए? चार सेकेंड, पाँच सेकेंड, थोड़ा उसको महसूस करके उस मोमेंट में रह के उसको पीछे, बहुत चीज़ें सुलझ जाती है बॉडी में।
सो लवली, आई थिंक काफ़ी डेप्थ में आपने समझाया। आई एम श्योर लोगों को और इंटरेस्ट भी जागेगा इसके बारे में और खोजने में और जानने में। So coming back to our question that in material success and spirituality कैसे बैलेंस uh, में रहती है, because uh, काफ़ी समय से जो एक Spirituality के साथ में ये जोड़ा जाता है कि अगर आप स्पिरिचुअल हैं तो आपको सब कुछ त्याग देना चाहिए, संन्यास ले लेना चाहिए और संसार से दूर चले जाना चाहिए।
Success and spirituality,
ऐसा एक कॉन्सेप्ट बहुत चलता है हमारे कल्चर में। सो मटीरियलिस्टिकली आप ग्रो करते हुए भी स्पिरिचुअल रह सकते हैं, और रह सकते हैं तो कैसे रह सकते
ये आपका कार्मिक पाथ, बहुत से लोग हैं जो लेते हैं संन्यास, वो उनकी कार्मिक जर्नी है, उसके बारे में वो जाने और उनका जो कर्म है वही समझ सकते हैं। मैं मेरी बात करती हूँ, या जो मैंने सीखा है, जो मैंने समझा है कि आप गृहस्थ हैं तो गृहस्थी में रह के भी आप योग साधना और Detachment प्रैक्टिस कर सकते हैं। और दूर जाने का क्या कॉन्सेप्ट था कि आप सबको छोड़ के क्यों जाएं, कि आप डिटैच हो जाएं, और वो रिलेटिवली इजी है वहीं पे रह के डिटैच होने से। गृहस्थ योग कहीं ना कहीं, ये कंपैरिजन की बात भी नहीं है, तो उसको आप कंपैरिजन भी उसमें मत लें। दोनों ही अपने आप में बहुत एक उनका ग्रेविटी होती है, उनके चैलेंजेस होते हैं। लेकिन मैं मेरे पाथ की बात करती हूँ क्योंकि मेरे जो गुरु हैं वो गृहस्थ योगी हैं, और माया में रह के भगवान कृष्ण ने तो ये भी बोला था, उन्होंने तो नहीं, हालांकि उनका भी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि आपको आपका कर्म तो करना पड़ेगा। आपके कर्म में लिखा है कि ये बिलियन डॉलर कंपनी खड़ी करो तो कर दो, उससे अटैच मत हो। डोंट टेक इट कि हाँ मेरा पर्पस ही लाइफ का ये था।
या मैं यही, मैं यही पैदा करने के लिए, यही लेगेसी क्रिएट करने के लिए मैं पैदा हूँ। वो फिर सही गलत की बात नहीं है, वो फिर घाटे का सौदा हो जाएगा। क्योंकि ये मेरे, अ, ये गुरुनाथ के शब्द हैं कि हमारा पर्पस ही लाइफ में होता है कि ये गुरुनाथ के वर्ड्स हैं कि the only purpose of man's sojourn on this earth is to seek God. Rest everything is a secondary detail. सब उसके बाद आएगा। और जब हम मटेरियल एडवांसमेंट की बात करते हैं तो उसका एक इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव है योगेंद्र जी कि जब तक इंसान अपने सर्वाइवल के लिए लड़ रहा है, न-, अपने बेसिक नीड्स को फुलफिल करने के लिए जूझ रहा है, तब तक उसको भगवान का ख्याल शायद ना आए, Spirituality का ख्याल ना आए। भगवान का ख्याल आएगा भी तो बोलेंगे कि ये पूरा कर दो, जस्टिफाइड है कि वो पता नहीं उनका खाना है कहाँ से आएगा नेक्स्ट। उसके बाद लग्जरीज आ जाती है। जब, जब सर्वाइवल टेक केयर हो गया फिर आप दोगे थोड़ा कंफर्ट दे दो, ये वन बी एच के से थोड़ा two B H K, no judgement, ये एक प्रोसेस है।
राइट।
फिर जब आपके पास इतना कुछ है, सब देख लिया है, इंसान रच जाता है, इंसान, अ, क्या सेटिस्फाइड होता है। फिर एक्सपेंशन कहाँ से कैसे लाएगा वो? तब सिर्फ Spirituality नहीं जागी तो वो सबसे बड़ी ट्रेजेडी है और वो आपको नेगेटिव डायरेक्शन में लेके जाएगी। फिर आप कहाँ ढूंढोगे खुशी? सब कुछ तो मिल गया, दस प्राइवेट जेट खड़े हैं, चार बंगले खड़े हो गए हैं, अब मतलब कि तीन चार आइलैंड हैं, कंट्री भी ओन करते होंगे, मार्स पे जा रहे हैं, जो भी है। अगर स्पिरिचुअल अवेयरनेस नहीं आएगी या स्पिरिचुअल सीकिंग नहीं जागेगी तो वो कहीं ना कहीं एक्सेसेस में इंसान जाएगा, किसी और वे में ढूंढेगा। तो बहुत time, uh, you notice it in so many ways कि वो एडिक्शंस आ जाएंगी, वो लाइफस्टाइल थोड़ा ऑफ हो जाएगा। तो when you achieve all your desires, तो एक चीज़ मैं शेयर करती हूँ कि मैं manifestation जब मैंने सिखाना स्टार्ट किया था तो इसीलिए स्टार्ट किया था ताकि लोग अपनी मटीरियल डिज़ायर्स को फुलफिल करके ना एक्चुअल काम में लग जाए बाद, so that they get on with the actual work which is their spiritual work. तो मेरा मानना ये है कि जो स्पिरिचुअल जो अंडरस्टैंडिंग है, चाहे वो हीलिंग हो फिजिकली, चाहे वो ही, अ, सक्सेस हो मटीरियली, स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है, तब भी आप अपने पैसे का भी उपयोग सही से करो। आपको संन्यास लेना है, आपको गृहस्थ में रहना है, वो आपका कॉल है, लेकिन आप गृहस्थ में रह के भी आप Detachment आप कर सकते हो और वो भी एक प्रोसेस है। आप साधना रोज करोगे, आप इंट्रोस्पेक्ट करोगे, आप स्वाध्याय करोगे, आप रिफ्लेक्ट करोगे एंड ग्रेजुअली उसके बॉन्ड्स छूटते जाएंगे।
और Spirituality में भी, और ये करना ज़रूरी है, उसको ग्रांटेड नहीं लें कि हाँ Spirituality मतलब जब Spirituality की बात करते हैं तो लोग बोलते हैं हाँ जब हम सेवेंटी के हो जाएंगे तब देखेंगे, ये उम्र थोड़ी है Spirituality की बात करने। नहीं, जितना जल्दी स्टार्ट करोगे उतना समय आपके पास है साधना करने के लिए, क्योंकि ये फिजिकल बॉडी में ही साधना हो सकती है, ये गिफ्ट है।
वर्क लाइफ बैलेंस अगर क्रिएट करना हो तो आप क्या कुछ एक दो हैक्स दे सकें लोगों को, बिकॉज फास्ट पेस लाइफ है, हाईली कॉम्पिटिटिव है, लोग भागा दौड़ी में लगे हुए हैं, तो कैसे ये बैलेंस क्रिएट किया जा सकता है, कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? What is your views on that,
Thousand one percent कर सकते हैं।
और कैसे कर सकते हैं?
सबसे पहले है जो हमने अभी तक बात की, वो बात इसलिए की ताकि इंसान को उसकी इम्पोर्टेंस समझ आए। जब इम्पोर्टेंस समझ आएगी किसी चीज़ की तब आप उसके लिए समय निकालोगे। नहीं तो लोग बहुत बोलते हैं हमारे पास टाइम नहीं है वर्कआउट करने का भी, टाइम कहाँ है सही खाना खाने का, लेकिन जब समझ आ जाती है निकालते हैं। तो इसीलिए Spirituality की जो इम्पोर्टेंस है, असली मीनिंग तो लाइफ का वहीं से आएगा। वो जब समझ में आ जाएगा आपको तब आप उसके लिए समय निकालोगे। स्पिरिचुअल वेलबींग के लिए, मेंटल इमोशनल वेलबींग के लिए ये अलग लेवल्स हैं, और फिजिकल वेलबींग के लिए तीनों को आपने thousand one percent every day basis पे आपको उनको समय देना पड़ेगा। और जैसे ही आप इंटेंट कर लोगे ना, हाँ ये तो मैं करूँगा, समय अपने आप क्रिएट होगा। I promise you this. जब आपने डिसाइड कर लिया no I will take out time for this, I will take out time for my sadhana, मेरे को प्राणायाम भी करना है, मेरे को affirmations विजुअलाइजेशन भी करना है, और मेरे को जिम भी जाना है, डाइट भी करना है, टाइम क्रिएट होगा।
सो affirmations, कोई हेल्थ से रिलेटेड अगर आप कुछ affirmations में गाइड कर सकें, क्या एफर्मेशन प्रैक्टिस की जा सकती हैं हेल्थ के लिए?
ऑफ कोर्स,
अगर माइंड के लिए कुछ हो अगर अलग, तो बॉडी के लिए कुछ अलग है, तो if you can tell our viewers.
ऑफ कोर्स, बड़ा ब्यूटीफुल स्टेटमेंट आपने बोला। तो उसी स्टेटमेंट से बोलती हूँ कि माइंड और बॉडी अलग हैं ही नहीं, लेकिन मैं एफर्मेशन ऐसी ही डिज़ाइन करूँगी कि वो दोनों एस्पेक्ट को आप कर सको।
ओके, हाँ जी,
Otherwise mind is the body and the body is the mind. सिर्फ बॉडी ग्रॉस है और माइंड सूक्ष्म है, बॉडी स्थूल है और माइंड सूक्ष्म है, अलग नहीं है, सेम है।
ओके जी जी।
सो मेरी सिंपल एफर्मेशन जो मैं, और एफर्मेशन ऐसी होनी चाहिए जो बहुत ससिंक्ट हो, क्लियर हो। लंबी लंबी कहानियाँ इतनी इफेक्टिव नहीं होती मेरे अकॉर्डिंग टू मी। तो एफर्मेशन है आई एम सो हैप्पी, आप लिख भी सकते हैं, अभी पेन ले आइए, पेपर ले आइए। I am so happy that I have, क्योंकि हम प्रेजेंट टेंस में लिखते हैं एफर्मेशन हमेशा, perfectly healthy and a fit body and a very healthy positive productive mind.
आप जब एस्पेक्ट को कवर कर दें, आप उसको ये, this is not written in stone, आप उसको अपने वे में भी लिख सकते हैं, but make sure that you cover it is as one unit, क्योंकि बॉडी माइंड है एक ही। तो व्हेन वी राइट दिस, फिर इसके एक विजुअलाइजेशन कर सकते हो आप। सिंपल विजुअलाइजेशन प्रैक्टिस है जो मेरे ऑनलाइन मैं अपने वेबिनार में कराती हूँ, देने वाली हूँ, या मेरे ऑनलाइन जो प्रोग्राम्स हैं मैं उसमें रख,
हर वीकेंड आपके प्रोग्राम्स होते हैं, मेरा जहाँ तक है।
हाँ, I try to do her weekend, but alternate weekend तो मैं ट्राई कर रही हूँ।
यस, लवली,
तो बहुत से एस्पेक्ट्स हैं जो हीलिंग में हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है Yogendra ji for healing, for healing in the present हमें अपने पास्ट को छोड़ना पड़ेगा। आप सोचो कि आपको एक सपोजिंग एक कट लगता है, और कट वो आपको पता भी है एक दो दिन में उसके ऊपर थोड़ा स्कैब आना स्टार्ट होता है, मतलब कि बॉडी हील कर, लेकिन आप रोज़ वो स्कार को कुरेदने बैठ जाते हो, रोज़ उसके बारे में बात करते हो, मेरे साथ ये हुआ, वो दिमाग से जाता ही नहीं है, ये हुआ, ये हुआ, क्यों हुआ, कभी हील होगा क्या? आप उसको रोज़ खोद रहे हो। सो, आपकी प्रेजेंट हीलिंग के लिए भी पास्ट का हील होना बहुत ज़रूरी है, और उसके भी प्रोसेसेस हैं which I give in my workshops. तो मेरा पर्पस ही ये है कि मैं पूरे 360 डिग्री अप्रोच से ना किसी की हेल्प कर सकूँ, विच एवर वे पॉसिबल। और मैं अभी भी सीख रही हूँ और मैं लाइफ लॉन्ग सीखती रहूँगी।
ब्यूटीफुल।
ये स्पार्क रहना चाहिए कि मुझे सीखना है और फिर आगे पास ऑन करना है, खुद को सुधारना है पहले, फिर पास ऑन करना है।
हाँ, फिर लोगों को।
हाँ,
ब्यूटीफुल वृंदा जी, काफ़ी डेप्थ में हम गए। And now before we start our rapid fire, any two three lessons that, uh, जो आपने अपने जीवन में सीखे, जो आप हमारी ऑडियंस को देना चाहेंगे?
एक लाइन है जो मैं बहुत यूज़ करती हूँ अपने लिए, दिस टू शल पास। चाहे वो अच्छा हो या वो मेरी इच्छा अनुसार ना हो रहा हो, ये मैं रिमाइंड ज़रूर कि आजीवन ऐसा नहीं रहेगा, ये चला जाएगा। तो ये लाइफ में जब हाई आता है तो उसको हमें हम्बल रखता है, और जब बहुत डिजेक्टेड होते हैं तब हमें वो होप देता है। दिस टू शल पास, ये मैं बहुत यूज़ भी करती हूँ। और एक है, एक प्रेयर होती है, सेरेनिटी प्रेयर। ये है, इसमें लाइफ का मूल है, लाइक सच में लाइफ, लाइफ का जो निचोड़ है वो इस प्रेयर में है। शायद मैं शब्द आगे पीछे थोड़े हो जाएं, पर उसका मतलब समझ लेना। O God, give me the strength to change the things I can. जो मेरे बस में है उसके लिए करने के लिए मुझे स्ट्रेंथ दो।
Give me the serenity, peace to accept the things I can't change. Past मैं बदल तो सकती नहीं हूँ, तो मुझे उसको एक्सेप्ट करने की पेशेंस दो, सेरेनिटी दो, and give me the wisdom to know the difference कि मेरे बस में क्या है और मेरे बस में क्या नहीं है।
Lovely.
So these are the two things which, uh, मेरे माइंड में इमीडिएटली पॉप आउट किए।
<laughs> ब्यूटीफुल Vrindda जी, बहुत ही इफेक्टिव है। आई थिंक इस लास्ट वाले में तो बहुत सारी चीज़ें वैसे इंक्लूड हो गई है। So now we'll move to the rapid fire.
For sure.
What is your favourite way to start your day?
Gratitude.
If you could have dinner with any spiritual leader, past or present, who would it be and what question you would ask them first?
Gurunath, Gurunath, Gurunath.
<laughs>
Question, uh, सवाल तो उन्होंने सारे मेरे वैसे ही ख़त्म कर दिए।
What is in Vrindda's emergency kit for when your energy is low?
Shivoham,
What is your go-to practice when you need to quickly recenter your energy, especially during hectic day?
uh, breath work and mudra, hand mudra.
If you could instantly master any new skill, whether it is spiritual or any other thing, what would it be?
ये कर्म जल्दी कैसे ख़त्म हो? अगर ऐसा कोई स्किल है तो मुझे बता दो।
Do you have a favorite mantra or affirmation that you use daily to keep yourself motivated and grounded?
ओम नमः शिवाय।
Most powerful manifestation you have experienced that still amazes you?
Deliberately नहीं किया था, बट मेरे माइंड से क्रिएट हो गए शिवोहम।
What is your guilty pleasure food?
Guilty तो मैं होती नहीं, प्लेजर फूड में बता देती जो मैं लिमिटेशन में खाती हूँ, सेव पूरी, one piece, one piece, हाँ, मैक्सिमम दो piece.
Sev puri, one piece, na? If you could travel anywhere in the world to deepen your spiritual practice, where would you go?
Kailash Mansarovar.
What is common misconception about energy healing you often encounter?
कि लोगों को लगता है कि, uh, I need to go somewhere, कि somebody else will heal me. Uh, the healing has to be done, should be and has to be done by you. Just learn, learn कर लें कि आपको वो करना कैसे है।
What is your favorite book or movie that inspires you on a spiritual journey?
दो हैं, autobiography of Yogi Paramahansa Yogananda and Wings to Freedom by Gurunath.
Final आपका अभी तक की लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट स्पिरिचुअल लेसन या इंसाइट जो आपको मिली during your practice, most important insight.
कि नथिंग विल लास्ट फॉर एवर, आपको भी जाना है, मतलब कि सॉरी मेरे को भी जाना है, कि जो है और जो, जो है impermanence, impermanence of life, life को बहुत मीनिंग देती है।
Everybody has to work impermanent.
जब हमें इम्परमानेंस ऑफ लाइफ ही महसूस होती है ना हर पल में, तो हमें हर पल का जो वैल्यू है वो समझ आता है। So I live with a constant awareness of that impermanence कि डेथ इज अ सर्टेनिटी, कभी आएगी किसको मालूम। podcast तो मैं डेट दे देती हूँ, पता नहीं होता कि क्या लिखा है मेरी लाइफ।
इसलिए कहते हैं ना कि death is the only thing which is once in a lifetime phenomena.
<laughs>
So it's a once in a lifetime experience.
And the only certainty in life.
Yes.
ऐसा कोई नहीं बोल सकता कि हाँ हो सकता है, नहीं नहीं भैया होगा ज़रूर।